Hello dear student, how are you? I am Arvind R now welcome to you in Kuhu International School online platform. हम प्रकाश विद्युत प्रभाव पढ़ रहे थे और कुछ अच्छे फाउंडेशन में कुछ अच्छे और इम्पोर्टेंट न्यूमेरिकल देखते हैं हम प्रकाश विद्युत प्रभाव के। तो ध्यान दें इन न्यूमेरिकल्स को, सारे न्यूमेरिकल काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी स्टैंडर्ड के न्यूमेरिकल हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन क्या है? चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट कार्यफलन वाली धातु पर 5000 एंगस्ट्रॉम का प्रकाश आपतित होता है, क्या फोटो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे? तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं गिवन क्या है, आपको दिया क्या क्या गया है क्वेश्चन में। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। दिया आपको ये गया है कि कार्यफलन दिया गया है धातु का, कितना है वो चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है, और तरंग दैर्घ्य कितनी है पाँच हज़ार है एंगस्ट्रॉन्ग, तरंग दैर्घ्य पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग है। आपसे क्या पूछा गया था कि फोटो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे, तो ऊर्जा कैलकुलेट करते हैं सबसे पहले, वो होती है H C by lambda. H C by lambda को जब आप कन्वर्ट करोगे तो ये आएगा one two four double zero divided by five thousand, ठीक है, ये एंगस्ट्रॉन्ग से तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी एनर्जी। तो यहाँ से एनर्जी को कैलकुलेट करना है, तो फाइनली हमने इसको सॉल्व किया तो देखिए क्या बना, एक दो जीरो से ये दोनों जीरो कैंसिल हो गए, ठीक है। आगे आप कैंसिल कर दें इसको फाइव से, तो फाइव से कैंसिल करने के बाद ये आपका जो बनेगा <coughs> वो आ जाएगा फाइव टू जा टेन और फाइव फोर जा, ठीक है, point eight divided by ten. Final answer आ गया two point four eight electron volt. That is यहाँ पर क्या है, एनर्जी जो है वो कम है कार्यफलन से, तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होगा। क्या कह सकते हैं, इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं होगा। तो बात क्लियर हो गई, ये पहला क्वेश्चन था हमारा, समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए अगला वाला क्या है, अगला वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। प्रकाश सेल में चार इकाई की प्रकाश विद्युत धारा प्रवाहित होती है। कोई प्रकाश सेल है उसमें कितने की, चार इकाई की प्रकाश विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो हम देखते हैं, ठीक है, जबकि कैथोड व स्रोत के बीच की दूरी चार इकाई है। तो कैथोड और स्रोत के बीच की दूरी जो दी गई है वो कितनी है, चार इकाई है। आर का मान कितना है, चार इकाई, ठीक है। दूरी को घटाकर एक इकाई कर देते हैं, तो ये आर वन है, are to कितना हो जाता है, एक इकाई हो जाता है बाद में, ठीक है। और प्रकाश प्रकाश सेल में चार इकाई की प्रकाश विद्युत धारा, मतलब I one का मान कितना दिया गया है तुमको, चार इकाई। ये क्वेश्चन दिया गया है। तो आपने क्या पढ़ाना है, प्रकाश, हमने पढ़ा था प्रकाश की जो तीव्रता है वो समानुपाती होती है प्रकाश विद्युत धारा के, समानुपाती होती है तीव्रता क्या आ, क्या कह सकते हैं, power radiated per unit area, four pi R square, ठीक है। ये फॉर्मूला, अब आपको फॉर्मूले स्ट्रांगली याद होना चाहिए, फॉर्मूले काफी अच्छे से याद होना चाहिए, तो इजी गोइंग सॉल्व हो जाएंगे सारे न्यूमेरिकल। आई इन्वर्सली हो जाएगा किसके, आर स्क्वायर के, मतलब हमने क्या लिखा है यहाँ पे, I one upon I two equal to R two upon R one का स्क्वायर।
ठीक है, वैल्यू रखते हैं तो I one की वैल्यू आ गई चार इकाई, आई टू पता करना है, are to, are to की वैल्यू कितनी है एक और आर वन की वैल्यू कितनी है चार, इसका भी स्क्वायर कर दिया। सॉल्व करेंगे तो फोर अपॉन आई टू ये बन जाएगा फाइनली एक बटे सिक्सटीन, गुणा कर दें तो आई टू का आ जाएगा सिक्सटी फोर इकाई। ये फाइनल आंसर आ गया आपका, कितना आ गया सिक्सटी फोर इकाई, चौंसठ इकाई। बात क्लियर हो गई। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं इसके बाद एक और नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको ये सारे क्वेश्चन पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी धातु की सतह पर क्रमशः चार हजार एंगस्ट्रॉन्ग एवं छत्तीस सौ एंगस्ट्रॉन्ग की तरंगदैर्ध्य का प्रकाश आपतित होता है, तो दोनों के लिए निरोधी विभव का अंतर पूछा है। थर्ड, आइंस्टीन समीकरण क्या पढ़ा है, ई बराबर phi naught plus K max, K max को इधर लाए तो ये आ जाएगा K max equal to E minus phi naught. Value रखते हैं, क्या पूछ रहा है, निरोधी विभव, तो E V naught equal to one two four double zero by lambda minus one two four double zero by lambda naught, और ये वैल्यू बनेगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। किस में बनेगी ये वैल्यू, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बनेगी। एक ई से एक ई कैंसिल हो गया तो आंसर आएगा आपका किस में, वोल्ट में, ठीक है। अब देखते हैं आपका केस वन, पहली कंडीशन आपसे क्या कह रही है। तो हमने इसको लिखा V naught equal to one two four double zero divided by lambda, ठीक है। तो आपको कह रहे हैं किसी धातु की सतह पर चार हज़ार और छत्तीस सौ की तरंग दैर्ध्य का प्रकाश आपतित होता है, निरोधी विभव चाहिए दोनों स्थितियों में। मतलब कार्यफलन के बारे में कोई बात <coughs> नहीं कर रहे हैं, कोई बात नहीं, कार्यफलन की अगर बात नहीं की जा रही है तो आप सिंपली इसको फाई नॉट ही लिखें। फिर क्या लिखें इसको, फाई नॉट लिखें। तो हमने यहाँ पे लिखा फाई नॉट, और ये भी आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बनेगा। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बनेगा तो मैंने ई से एक ई को कैंसिल आउट कर दिया, तो ये we not बना one two four double zero by lambda minus का फाई नॉट, और ये आंसर आएगा वोल्ट में, ठीक है। तो अब आपने केस वन को लिखा और केस वन के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे लेमडा की वैल्यू क्या रखेंगे, लेमडा की वैल्यू हम रख सकते हैं यहाँ पे, देखिए आ, पहले कितना है 4000, तो 4000 वी जीरो वन, तो एक दो जीरो से इन दोनों को कैंसिल आउट कर दिया। अब आप 4 से कैंसिल करें, पहले किससे कैंसिल करेंगे, 4 से। जैसे ही आपने 4 से कैंसिल आउट किया तो यह जाएगा 10 टाइम्स कैंसिल होगा और ये 31, तो V zero one equal to three point one minus five naught, पहला इक्वेशन। केस 2 को देख लेते हैं, अगली स्थिति में क्या कहा गया है। तो अगली स्थिति में कहा गया है कि V zero two is equal to ये one two four double zero divided by thirty six hundred minus five naught, क्योंकि सेम मेटल है ना और सेम मेटल में वर्क फंक्शन तो सेम ही रहना है, एक ही मेटल है और एक ही मेटल का वर्क फंक्शन में कोई इफेक्ट थोड़ी पड़ेगा, सेम रहेगा। सेम रहेगा तो आपका फाइनल आंसर 1 2 0 से ये दोनों जीरो कैंसिल हो गए। फाइनली आपने इसको सॉल्व किया तो ये 4 से कैंसिल हो जाएगा 9 टाइम्स और ये भी हो जाएगा तो ये 31। तो यहाँ पर आपका बना V zero two is equal to, divide लगाएं इसका, भाग लगाएं 31 में 9 का, तो ये आएगा 3 टाइम 27, पॉइंट लगा दिया, 4 40 हो गया, ठीक है, 4 4 माइनस का फाइव नॉट, ये क्वेश्चन नंबर हो गई 2। अब अंतर चाहिए आपको, क्या चाहिए, अंतर कैलकुलेट करना है, अंतर आ जाएगा फाइनल आंसर में। कैसे आएगा, V zero two minus V zero one equal to V zero two है थ्री पॉइंट फोर फोर माइनस का फाइव नॉट माइनस, यहाँ से वैल्यू रखें तो यह आ जाएगा थ्री पॉइंट वन माइनस का फाइव नॉट. सॉल्व कर लें इसको, जैसे ही हमने इसको आगे सॉल्व किया तो ये क्या बन जाएगा, V zero two minus V zero one is equal to three point four four minus का फाइव नॉट माइनस का थ्री पॉइंट वन प्लस का फाइव नॉट, ठीक है। अब ये माइनस से प्लस आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये फाइव नॉट से ये फाइव नॉट कैंसिल हो जाएगा। आप इसको सब्ट्रैक्ट कर लें तो यह जाएगा जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। ये फाइनल आंसर आ गया। बात क्लियर हो गई कैसे सॉल्व करना था इस क्वेश्चन को, ठीक है, ओके। अच्छा <clears throat> अब देखते हैं इसके आगे नेक्स्ट। तो ये इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, जो कि क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, आप इसको समझें ध्यान से और इसको सॉल्व करें। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपको क्या कहा गया है, question number 4। Question number 4 है, एक पृष्ठ की दहली आवृत्ति न्यू नॉट है, दहली आवृत्ति दी गई अब की बार, ध्यान रखना इसको, ठीक है। तो कह रहे हैं एक पृष्ठ की दहली आवृत्ति न्यू नॉट है, यह थ्री न्यू नॉट आवृत्ति से प्रकाशित है, तो प्रकाश इलेक्ट्रॉन की अधिकतम चाल v मीटर प्रति सेकंड है। अधिकतम चाल क्या होगी यदि आवृत्ति नाइन न्यू नॉट कर दिया जाए। फिर से आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण फोर्थ वाला क्या कहा गया है कि जो चाल पूछिए, चाल पूछिए तो हमने के मैक्सिमम का फॉर्मूला पढ़ा था, गतिज ऊर्जा का जो सूत्र पढ़ा था वो पढ़ा था ई माइनस फाइव नॉट।
ठीक है, चाल पूछिए तो आप इसको हाफ एम बी स्क्वायर लिख सकते हैं और आवृत्ति को एच न्यू लिख सकते हैं और दहली आवृत्ति भी दे रहे हैं तो इसको एच न्यू नॉट लिख सकते हैं। अब सॉल्व करते जाइए एक एक कंडीशन को। केस वन, तो देखिए केस वन में आपको क्या स्थिति दी गई है, कंडीशन क्या क्या दी गई है। तो केस वन में आपसे ऐसा कुछ कहा गया है कि यदि एक पृष्ठ की दहली आवृत्ति न्यू नॉट है, दहली आवृत्ति कितनी है, न्यू नॉट, ओके, यह थ्री न्यू नॉट आवृत्ति से प्रकाशित है तो अधिकतम चाल v है। तो हमने इसको सूत्र में कोई परिवर्तन नहीं किया, हाफ एम बी स्क्वायर अधिकतम चाल v है इज इक्वल टू एच, आपतित कितनी हो रही है थ्री न्यू नॉट, तो न्यू की जगह आपको क्या लिखना पड़ेगा थ्री न्यू नॉट, ये आपतित हो गई। दहली कितनी है न्यू नॉट है तो माइनस का आ जाएगा एच न्यू नॉट। सॉल्व कर दें इसको तो ये आएगा आपका कितना half M B square is equal to, ये बनेगा three H nu naught minus H nu naught. घटा दें तो ये फॉर्मूला बन जाएगा क्या half M B square equal to two H nu naught. पहला समीकरण बन गया ये केस वन का। ठीक है, अब इसको आगे सॉल्व करते हैं तो केस टू में जाएंगे हम। हमने कंडीशन टू लिखा तो लिखा केस टू। बाद में क्या कहा गया है कि अधिकतम चाल क्या होगी यदि आपतित आवृत्ति नाइन न्यू नॉट कर दें, कितनी कर दें नाइन न्यू नॉट, तो हमने लिखा half M V one square, ये तो गतिज ऊर्जा आ गई, इक्वल टू एच इंटू आपतित कितनी है यहाँ की नाइन न्यू नॉट है, तो ये जाएगा nine nu naught minus H nu naught. ये बात क्लियर हो गई। तो यह जाएगा तुम्हारा क्या हाफ, क्या आएगा फाइनल वैल्यू आ जाएगी तुम्हारी क्या half M V one square equal to nine H nu naught minus H nu naught. ठीक है, इसको हमने किया सॉल्व। जैसे ही आप सॉल्व करोगे तो ये फॉर्मूला बना half M V one square is equal to, घटा दें तो ये बनेगा eight H nu naught, equation number two, समीकरण नंबर दो। ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, आगे सॉल्व करते हैं तो समीकरण एक का भाग लगा दिया हमने समीकरण नंबर दो में। जैसे आपने भाग लगाया तो ये बना half M V square upon half M V one square equal to, ये आएगा तुम्हारा हाफ एम बी स्क्वायर को क्या लिखोगे two H nu naught upon eight H nu naught. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर दो आगे। तो हमने जब इसको आगे सिंप्लीफाई किया तो देखिए क्या बना, हाफ एम से हाफ एम कैंसिल हुआ, एच न्यू नॉट से एच न्यू नॉट कैंसिल हो गया, ये चार बार कैंसिल हो गया, तो ये जाएगा v अपॉन वी वन का square equal to one by four. तो फाइनल आप क्या लिखेंगे, v अपॉन वी वन का रूट सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा वन अपॉन फोर, मतलब v बाय वी वन की वैल्यू आ जाएगी क्या, वन अपॉन टू। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो इसका इधर मल्टीप्लाई, इसका इधर मल्टीप्लाई, वी वन कितना आ गया, two V. V one is what, V one equal to two V. This is your final answer. V one इसका इधर मल्टीप्लाई किया, इसका इधर किया, तो वी वन कितना आ गया, टू वी. तो ये आपका फाइनल आंसर आ गया। क्लियर हुई बात? ठीक है, फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो ये हमारे ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ओके, अब हम बात करते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में फिफ्थ, जब आपतित तरंगदैर्घ्य लैम्डा है, आपतित तरंगदैर्घ्य कितना है लैम्डा, तो निरोधी विभव थ्री वी नॉट है, तथा आपतित तरंगदैर्घ्य टू लैम्डा है तो निरोधी विभव वी नॉट है। तो लैम्डा के पदों में दहली तरंगदैर्घ्य ज्ञात करना है। लैम्डा के पदों में किसको ज्ञात करना है, अब आपको दहली तरंगदैर्घ्य को ज्ञात करना है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी, लैम्डा के पदों में दहली तरंगदैर्घ्य ज्ञात करनी है, तो हमने फिफ्थ वाला सॉल्व करना है। ठीक है, आपतित तरंगदैर्घ्य कितनी है लैम्डा, तो फिर से आप यहाँ पे गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला पढ़ेंगे, के मैक्स इक्वल टू, फॉर्मूला बताएं जरा क्या होता है, ई माइनस फाई नॉट। ये गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है। अब गतिज ऊर्जा में आपको निरोधी विभव दिया गया है तो आपको फॉर्मूला लिखना पड़ेगा ई वी नॉट, इसको लिखना पड़ेगा एच सी बाई लैम्डा, और ये लिखना पड़ेगा H C by lambda naught. ये बात क्लियर हो गई। अच्छा जी, जैसे हमने इसको सॉल्व किया तो देखिए आपसे कहना आपतित तरंगदैर्घ्य लैम्डा है तो निरोधी विभव थ्री वी नॉट है, तो हमने लिखा केस वन, पहली कंडीशन को हम सॉल्व कर रहे हैं। किसको सॉल्व कर रहे हैं, पहली कंडीशन सॉल्व कर रहे हैं, केस वन को सॉल्व कर रहे हैं। तो आपसे कह रहे हैं कि निरोधी विभव थ्री वी नॉट है, तो E into three V naught equal to E, निरोधी विभव कितना है थ्री वी नॉट है, एच सी बाई लैम्डा, आपतित तरंगदैर्घ्य लैम्डा है तो हमने लिखा H C by lambda minus, तो लैम्डा के पदों में दहली तरंगदैर्घ्य ज्ञात करना है तो हमने इसको H C by lambda naught लिख दिया। आप फाइनल सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा three E V naught equal to H C by lambda minus H C by lambda naught. ये फर्स्ट इक्वेशन आ गई, ठीक है, पहला समीकरण। फिर देखते हैं हम इसमें केस टू को बात करते हैं, सेकंड स्थिति की बात करते हैं। केस टू, केस टू क्या है? केस टू है कि जब आपतित तरंगदैर्घ्य टू लैम्डा है तो निरोधी विभव वी नॉट है, तो हमने लिखा E V naught is equal to, आपतित तरंगदैर्घ्य बना दी हमने एच सी बाय कितनी है ये टू लैम्डा, तो हमने इसको लिखा टू लैम्डा माइनस लैम्डा के पदों में दहली तरंग दैर्घ्य ज्ञात करना है, इसको लिखा H C by lambda naught, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर हो गई आपके पास टू। अब देखिए इसको फाइनली आपको सॉल्व करना है। इसको फाइनली जब आप सॉल्व करोगे तो ये बनेगा इक्वेशन वन डिवाइड बाय टू। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है आपके पास, three E V naught divided by E V naught is equal to, अब देखें इसको लिखें तो ये इक्वेशन है आपके पास H C by lambda minus H C by lambda naught whole upon H C by two lambda minus H C by lambda naught. Finally solve करें अब इसको, इसको सॉल्व करेंगे तो ई वी नॉट से ये ई वी नॉट कैंसिल हो गया, ठीक है। ये फॉर्मूला आ गया क्या, three upon one equal to H C, common निकाल दिया हमने, यह जाएगा one upon lambda minus one upon lambda naught whole divided by, इसमें से भी मैंने एच सी को कॉमन निकाला, one upon two lambda minus one upon lambda naught, ठीक है। फाइनली जब हमने इसको आगे बढ़ाया तो ये एच सी से एक एच सी कैंसिल आउट हो गया, ये बना थ्री अपॉन वन। क्या बनी ये value, three upon one is equal to, यहाँ देखें, यहाँ देखें तो हमने इसको लिखा one upon lambda minus one upon lambda naught whole divided by one upon two lambda minus one upon lambda naught. ये बात क्लियर हो गई, इतना नोट कर लें, इतना समझ लें, ठीक है। अब हमने देखें इसको आगे बढ़ाया, थोड़ा सा आगे सॉल्व किया, इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखिए इसके बाद हम इसको आगे बढ़ाएंगे, आगे सॉल्व करते हैं। तो आगे देखिए इसका क्या सॉल्यूशन बनना है। इसके बाद आगे सॉल्व किया तो इसका इधर और इसका इधर मल्टीप्लाई करें तो जब मल्टीप्लाई किया तो ये जाएगा three times, three times multiply होगा किसका, one upon two lambda minus one upon lambda naught is equal to, इसका इधर गुणा करें one upon lambda minus one upon lambda naught, ये मल्टीप्लाई हो गया। क्लियर हुआ। इसका मल्टीप्लाई करें तो ये बना three upon two lambda minus three upon lambda naught is equal to one upon lambda minus one upon lambda naught. Okay, अच्छा जी, इसको इधर लाएं ट्रांसफर करके तो three upon two lambda minus one upon lambda equal to three upon lambda naught minus one upon lambda naught. <clears throat> एलसीएम ले लें तो टू लैम्डा बन जाएगा ये, थ्री माइनस लैम्डा से लैम्डा गया तो ये टू बचा, यहाँ पे lambda three by lambda naught minus one by lambda naught तो two by lambda naught value आ जाएगी। ओके, ये क्लियर हो गया। अच्छा, तो ये आएगा one upon two lambda is equal to two upon lambda naught, तो लैम्डा नॉट की वैल्यू आ जाएगी आपकी यहाँ से फोर लैम्डा, और यही आपका फाइनल आंसर है, क्योंकि आपसे पूछ रहे थे लैम्डा के पदों में दहली तरंगदैर्ध्य आपको ज्ञात करनी थी, तो आपका ये फाइनल आंसर आ गया। समझ में आया? ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट एक और क्वेश्चन बनाते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक और क्वेश्चन बनाते हैं यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 1.5 मेगावाट शक्ति और 400 नैनोमीटर तरंगदैर्ध्य का एक प्रकाश पुंज कैथोड पर आपतित होता है। यदि क्वांटम दक्षता 0.1% है तो प्रकाश विद्युत धारा और प्रति सेकंड फोटो इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है। तो सॉल्व करते हैं इसको। आपसे क्वांटम दक्षता की बात कर रहे हैं तो क्वांटम दक्षता का हमने फॉर्मूला पढ़ा था, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन अपॉन आपतित फोटोन गुणा 100, ये फॉर्मूला होता है क्वांटम दक्षता का। ठीक है, क्योंकि दक्षता का मतलब होता है आउटपुट बटे इनपुट, आउटपुट बटे इनपुट। तो दक्षता कितनी दी गई है आपको, 0.1%। तो यहाँ पे हमने लिखा 0.1 परसेंटेज को चेंज करोगे तो अपॉन 100। ठीक है, या आप डायरेक्ट यहाँ पे परसेंटेज में लिख रहे हैं तो वैल्यू आप डायरेक्ट लिखें, सॉरी वैल्यू आप यहाँ पे क्या करें, परसेंटेज की डायरेक्ट लिखें 0.1। कितना परसेंट है, 0.1 is equal to any, any पता नहीं है हमें आपको, एनी पता है क्या, तो प्रकाश प्रति सेकंड इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो ज्ञात करनी है, तो कोई बात नहीं, N E upon N P H into hundred. अब किसी से फोटोन की संख्या ज्ञात करने का जो मेथड है वो हम पहले ही सीख चुके हैं कि फोटोन की संख्या हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से फोटोनों की संख्या ज्ञात करेंगे, नंबर ऑफ फोटोन प्रति सेकंड, तो फॉर्मूला पढ़ा था हमने P lambda by H C. क्या पढ़ा था, P lambda upon H C. और इसको फाइनल सॉल्व करोगे P lambda by H C को, तो एच सी को लिख सकते हो पाँच गुणा दस की घात चौदह, five into ten to the power fourteen. P, P क्या है, पी है क्या, शक्ति, बिल्कुल है 1.5 मिली वॉट, तो माइनस थ्री मिली वॉट से कन्वर्ट कर दिया। 400 नैनोमीटर तो इंटू फोर हंड्रेड, ठीक है, 400 नैनोमीटर है तो वो 400 नैनोमीटर को भी हम कन्वर्ट कर लेंगे, तो यह जाएगा आपका फाइनल आंसर आएगा N P H is equal to five into ten to the power twenty four into ठीक है, ये होता है actual value. Five into ten की power twenty four into one point five milli को कन्वर्ट करेंगे तो माइनस थ्री वाट इंटू चार सौ नैनोमीटर है तो चार सौ नैनो को कन्वर्ट करोगे तो ten to the power minus का नाइन। अब आप फाइनली बनाइए इसको, क्या बना ये वन पॉइंट फाइव का फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आएगा, सिक्स का फाइव से करोगे तो ये थर्टी आ जाएगा। ठीक है, ये समझ आ गया। तो ये हो जाएगा आपका कितना, ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेल्व। तो फाइनल कितना बना ये थ्री, सॉरी माइनस का ट्वेल्व। फाइनली इसको सॉल्व किया हमने तो कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये ट्वेल्व से ये कैंसिल हुआ तो ये जाएगा टेन की पावर फोर्टीन और one fifteen, three into ten to the power fifteen, ठीक है, फोटोन पर सेकेंड, इतने फोटोन इससे पास होंगे। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट, <clears throat> हाँ फिर देखिए नेक्स्ट क्या बना आपके पास में, तो नेक्स्ट बना zero point one upon hundred equal to N E upon three into ten to the power fifteen. इसको इधर ले गए तो एन ई की वैल्यू आ जाएगी आपके पास कितना, zero point one into three into ten to the power fifteen upon hundred. अब हमने पहले तो इसमें टेन से मल्टीप्लाई कर दिया तो ज़ीरो पॉइंट वन का वन हो जाएगा, वन इंटू थ्री तो ये बनेगा थ्री और टेन की पावर फोर्टीन अपॉन हंड्रेड। अब आप देखें आगे ये कैंसिल आउट करें वैल्यू तो ये बनेगा वन टू जीरो से इसको कैंसिल किया तो टेन की पावर ट्वेल्व, तो three into ten to the power twelve electrons per second, electron प्रति सेकेंड, थ्री इंटू टेन की पावर ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन प्रति सेकेंड। फिर आपसे पूछा था कि फोटो इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रकाश विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा और चाहिए, तो देखिए प्रकाश विद्युत धारा और सॉल्व कर लेते हैं कि प्रकाश विद्युत धारा कितनी बनेगी। तो अगर हम प्रकाश विद्युत धारा को भी सॉल्व करते हैं कि प्रकाश विद्युत धारा क्या रह जाएगी, तो हमने लिखा पढ़ा था कि I E equal to N E into E, value रख लें, I E equal to N E कितना है आपके पास में, थ्री इंटू टेन की पावर ट्वेल्व है, ई कितना होता है वन पॉइंट सिक्स टेन की power minus nineteen. Solve out कर दें, फाइनल आंसर मिल जाएगा। ट्वेल्व से इसको कैंसिल किया तो यह आएगा टेन की पावर माइनस का सेवन, यह जाएगा फोर पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, टेन से और डिवाइड लगा दें तो यह जाएगा zero point four eight into ten की पावर माइनस सिक्स एम्पियर या zero point four eight micro ampere. ये फाइनल आंसर है। ठीक है, तो आपको इतना पढ़ के आना। कल फिर से मिलेंगे एक और नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक पढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।